हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे हैं लैपटॉप्स को लेकर के कि बहुत ही ज्यादा कंपटीशन है, हमें किस ब्रांड का लैपटॉप लेना चाहिए, एचपी, डेल, आसूस या फिर एसर। ये चार जो ब्रांड हैं बहुत ही कंपटीशन में रहते हैं और बार-बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन लैपटॉप में से कौन सा हमें लैपटॉप लेना चाहिए जो लैपटॉप काफी समय तक चले। काफी समय से मेरा मतलब ये है कि 5 साल 10 साल तक चले, ऐसा कौन सा लैपटॉप हमें लेना चाहिए। तो बहुत ही क्लियर कट मैं ये बताना चाहूंगा कि आज का जो कंपटीशन भरा मार्केट है, जो कंपनियां आपस में कंपटीशन कर रही हैं प्राइसेस को लेकर के, परफॉर्मेंस को लेकर के, तो आज के डेट में कोई सा भी ब्रांड आप बाय कर लीजिए, 1 से 2 साल तक तो वो बहुत अच्छे चलते हैं, लेकिन उसके बाद प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाती है। किसी का कीबोर्ड खराब हो रहा है तो किसी की बैटरी खराब हो रही है, किसी के डिस्प्ले में प्रॉब्लम आ रही है, कुछ नहीं हो रहा है तो बहुत ही ज्यादा स्लो हो जा रहे हैं, या फिर हार्ड ड्राइव खराब हो जा रही है। इस टाइप की प्रॉब्लम लगभग सभी ब्रांड्स में देखे जा रहे हैं, चाहे वो ब्रांड कोई भी हो, चाहे एचपी हो, डेल हो, एसर हो या फिर आसूस हो। अभी आप लोगों में से काफी लोग ये कहेंगे कि हमने तो डेल लिया था, 8 साल हो गया, 6 साल हो गया, 10 साल हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हमने तो एचपी लिया हुआ है, 10 साल से हम यूज करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आज तक नहीं खुला। मैं मानता हूं आपकी बात, लेकिन आज के 5 साल, 8 साल, 10 साल पहले जो सिचुएशन था वो सिचुएशन आज नहीं है। उस वक्त सिर्फ क्वालिटी को ध्यान दिया जाता था, क्योंकि कॉस्ट कटिंग पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता था, क्योंकि लैपटॉप वही बाय करता था जिसके पास बहुत पैसा हुआ करता था। लेकिन आज की डेट में लैपटॉप सभी के पास है और सभी लोग लैपटॉप खरीदना चाहते हैं, लैपटॉप बाय करना चाहते हैं, जिसकी वजह से कंपनियों में आपस में ही कंपटीशन हो गया है कॉस्ट कटिंग को लेकर के। तो आज के डेट में मायने रखता है स्पेसिफिकेशंस किसका बेस्ट है। अगर ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो सभी एक जैसे हैं। हमें ध्यान क्या रखना है, हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो कौन सा ब्रांड पूरा कर रहा है। वैल्यू फॉर मनी, यानी हमारे बजट के अंदर कौन सा ब्रांड हमको बेहतर स्पेसिफिकेशंस दे पा रहा है जिससे हमारा काम सही तरीके से हो पाएगा, ये हमको ध्यान रखना पड़ता है। क्योंकि डेल और एचपी हमेशा से महंगे रहे हैं और आज भी महंगे हैं अदर इन दोनों ब्रांड के कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो एसर और आसूस के कंपैरिजन में देखा जाए तो डेल और एचपी हमेशा महंगे मिलते हैं। लेकिन वहीं पर अगर सिर्फ स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहां पर आपको कुछ मॉडल्स में आपको एसर बहुत अच्छा स्पेसिफिकेशंस दे देगा अच्छे वैल्यू में, वहीं पर कुछ मॉडल्स जो है आसूस बहुत अच्छा स्पेसिफिकेशंस आपको दे देगा। तो ये दोनों जो हैं लगभग लगभग एक जैसे हैं, आसूस या एसर, इन दोनों में ही आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से बहुत अच्छा आपको स्पेसिफिकेशन प्रदान कर देता है। कम बजट में बहुत अच्छा आपको सुविधा प्रदान करते हैं ये दोनों ही ब्रांड। लेकिन यहीं पर डेल और एचपी आपको काफी महंगा पड़ जाएगा। तो यहां पर मेरे हिसाब से जहां तक मैं लेता हूं, मेरे घर में आसूस या एसर ही लैपटॉप है। रीजन उसका यह है कि हमें काफी अच्छा स्पेसिफिकेशन मिल जाते हैं। एचपी भी लैपटॉप है, लेकिन जो प्रॉब्लम्स है सब में हमने लगभग लगभग एक ही जैसा देखा था। आज के डेट में अगर कुछ नहीं होगा तो उसका जो है वेंटिलेशन ऐसा कंपैक्ट कर दिया है कि वही भर जाएगा और वो हीट होकर के जो है लैपटॉप आपका स्लो काम करने लग जाता है। तो सर्विस मांगता ही मांगता है साल भर में। साल भर के बाद एक बार जरूर आपको सर्विस कराना पड़ेगा, कुछ नहीं तो कम से कम सफाई करा लेंगे तो लैपटॉप की लाइफ थोड़ी बढ़ जाया करेगी। तो इस तरीके से है। यहीं पर अगर हम सर्विस की बात करें तो सर्विस के अंदर जो एसर और आसूस है, ये इंडिया के अंदर इसका सर्विस एवरेज एवरेज है, बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता। लेकिन इनके कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो डेल और एचपी का सर्विस काफी बेहतर है और शायद यही रीजन है कि ये दोनों ही ब्रांड थोड़े महंगे होते हैं। लेकिन आज के डेट में आप देखेंगे तो सर्विस की जरूरत बहुत ही कम ही पड़ती है। अगर आपको क्वालिटी चाहिए, परफॉर्मेंस चाहिए, तो आप जो है कम बजट में अगर चाहिए तो आपको एसर या फिर आसूस में से कोई एक सेलेक्ट करना होगा, और डेल एचपी ही चाहिए तो आप जो है इनमें से कोई ले सकते हैं। उसका जो है आपको बजट थोड़ा ज्यादा देना पड़ेगा। लेकिन ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो सारे के सारे एक जैसे ही हैं। ये बिल्कुल बहुत रिसर्च करने के बाद हमने देखा है कि सब के सब मार्केट में करीब हमने 50-150 लैपटॉप पर हमने बात करके देखा तो सब में लगभग लगभग ऐसा ही एवरेज एवरेज रिजल्ट रहा है। किसी के पास एसर है, आसूस है तो 2-4 साल 5 साल तक कुछ नहीं हुआ है। किसी के पास एचपी और डेल है तो वहीं पर साल भर में ही सर्विस की जरूरत पड़ी है। वहीं पर एचपी का मैं खुद बताऊं तो एक साल के अंदर ही मेरे लैपटॉप में सर्विस की जरूरत पड़ गई थी इस टाइप का। तो कहना ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप ये ब्रांड ले लीजिए तो आपको 5 साल के लिए 10 साल के लिए छुट्टी हो जाएगी। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन थी जो काफी क्वेश्चंस आ रहे थे तो मैंने सोचा समझा दूं आपको सिचुएशन क्या है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
और पूरी की पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेशन के साथ में। आपका दिन शुभ हो।